Hello friends, welcome back to SKH classes. Friends, आज अपने कुछ इंपॉर्टेंट मुद्दे पे यहाँ पे बात करने वाले हैं, जो है LDC 2024 की Cut-Off kya rhegi और हमें इसकी तैयारी करनी चाहिए या फिर नहीं। जिन भी स्टूडेंट के कम मार्क्स आ रहे हैं उन स्टूडेंट को भी ये वीडियो देखनी चाहिए और अगर आपके किसी फ्रेंड्स ने ये एग्ज़ाम दिया है तो उसे ज़रूर वीडियो शेयर करें, क्योंकि इसके रिगार्डिंग मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाली हूँ। Rajasthan LDC 2018 का जो एग्ज़ाम था वो मैंने खुद ने दिया था। उसके बाद में मैंने Typing test के अंदर भी जो है एग्ज़ाम दिया था, लेकिन उसके बाद जो डीवी की प्रोसेस थी उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि क्या रहा था। वर्तमान के अंदर मैं कंप्यूटर अनुदेशक पोस्ट पे कार्यरत हूँ। तो ये चीज़ें मैं आपको क्यों बता रही हूँ, ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिट रहने वाली है। तो जिन भी स्टूडेंट के जो भी मार्क्स बन रहे हैं वो चीज़ें ज़रूर देखें और रिज़ल्ट आने के बाद में भी आपको क्या करना है, टाइपिंग करनी है या नहीं करनी, वो भी चीज़ें आपको देखनी है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो बॉर्डर लाइन पे होंगे वो टाइपिंग को छोड़ देंगे। वो सोचेंगे कि टाइपिंग करने का क्या फ़ायदा, टाइपिंग करने का क्या फ़ायदा जब हमारे फर्स्ट पेपर के अंदर ही नंबर नहीं। तो मैं ये सारी चीज़ें आपको बताऊँगी, आप इस चीज़ को ध्यान से सुनना, ये आपके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। Cut-Off को लेकर भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसके अलावा टाइपिंग जो है वो आपको करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, वो चीज़ें भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, राजस्थान जो LDC 2018 वाला जो एग्ज़ाम था वो फॉर्म जो है मेरे भाई ने मेरा फिल किया था और उसके बाद में मैंने उस एग्ज़ाम को ज़्यादा सीरियसली नहीं लिया था, लेकिन एक मंथ पहले मैंने राजस्थान जो जीके था वो कवर किया था और हिंदी कवर की थी। उसके अलावा जितने भी सब्जेक्ट थे वो ऑलरेडी मेरे स्ट्रॉन्ग थे। क्योंकि मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि मैंने यहाँ पे उस टाइम मैंने तीन चार महीने पहले मैंने एसएससी सीजीएल के लिए थोड़ी तैयारी की थी, तो इसलिए मेरे बाकी सब्जेक्ट थे जो वो अच्छे हो चुके थे, यानी कि इंग्लिश अच्छी थी, मैथ काफ़ी अच्छी मैंने कर ली थी और जितनी अच्छी राजस्थान एग्ज़ाम में आती है उसके अकॉर्डिंग मेरी अच्छी थी मैथ। और प्लस में मैथ के अलावा यहाँ पे मैं अगर बात करूँ साइंस भी मेरी पहले से ऑलरेडी अच्छी थी और रहा था राजस्थान जीके जो मेरा कम स्ट्रॉन्ग था और उसके अंदर भी सेम यही रूल था जो इस बार था ना फोर्टी परसेंटेज वाला सेम रूल उस टाइम था। तो उसके बाद में क्या हुआ, जब इसका रिजल्ट आया तो मेरे नंबर जो थे वो बने थे एक सौ चौदह, दो सौ में से ये मार्क्स थे, तो मेरे 114 मार्क्स थे। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, यहाँ पे कंडीशंस क्या थी, जो वो मेरे साथ जुड़े हुए मेरे फ्रेंड्स वगैरह थे उनके यहाँ पे मार्क्स थे लगभग 135, 140, 145, यानी इस रेंजेस वाले जो स्टूडेंट थे मेरे साथ जुड़े हुए थे। लेकिन मैंने इस एग्ज़ाम को सीरियसली नहीं दिया था और मेरा इसमें सिलेक्शन हो चुका था, 114 नंबर मेरे थे। पिछली बार जो Cut-Off थी वो भी मैं आपको बता देती हूँ, लगभग 95 के अराउंड में थी गर्ल्स की। गर्ल्स की Cut-Off ये रही थी और जो बॉयज़ कैटेगरी थी वो ओबीसी में 115 Cut-Off रही थी। अब मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, जब मेरे यहाँ पे 114 मार्क्स थे तो मेरे भाई ने ये मुझे बोला कि तू Typing test के लिए तैयारी कर ले, तो मैंने क्या किया, घर पे ही टाइपिंग के लिए तैयारी शुरू कर दी। लेकिन वहाँ मेरी गलती क्या हुई, मैंने टाइपिंग गलत की। यानी कि टाइपिंग के लिए क्या होता है, हाथों की पोजीशंस जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। मैंने टाइपिंग घर पे प्रैक्टिस की और इस बार जो 2018 वाली वैकेंसी थी इसका जो एग्ज़ाम हुआ था टाइपिंग का वो काफ़ी डिले हो चुका था। रिज़ल्ट और एग्ज़ाम के बीच में कम से कम मुझे जहाँ तक लगता है एक साल का गैप रहा था, यानी कि काफ़ी इसमें डिले हो चुका था रिज़ल्ट के बीच में और एग्ज़ाम जो टाइपिंग वाला होना था उसके बीच में। तो यहाँ पे डिले होने की वजह से क्या हुआ कि मैंने एक दो महीने तो घर पे ही तैयारी की, उसके बाद में मैंने कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन की थी। उस टाइम मैंने खुद जो है बाहर रूम लेके और Typing test जो है उसके लिए तैयारी शुरू कर की थी। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, जहाँ जब मैंने तैयारी शुरू की Typing test के लिए उस टाइम मैं और एग्ज़ाम की भी तैयारी कर रही थी, पैरेलल में किसी और एग्ज़ाम की तैयारी कर रही थी। और उस टाइम क्या था मेरा उस एग्ज़ाम में जैसे टायर फर्स्ट टायर सेकंड जो है, टायर सेकंड का एग्ज़ाम था, उसका भी टायर सेकंड का एग्ज़ाम था, तो मैं इस पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रही थी। और यहाँ पे क्या था, किसी और एग्ज़ाम के लिए मैं तैयारी कर रही थी, उस पर ही मेरा फोकस था। प्लस में मैं पैरेलल में क्या करी थी, पैरेलल में Typing test के लिए तैयारी कर रही थी, Typing test के लिए पैरेलल में तैयारी कर रही थी। अब मैं आपको बताती हूँ, जब मैंने Typing test के लिए बेस्ट कोचिंग जो है वो देखी, तो वहाँ जब मैं गई तो वहाँ पे आ, वहाँ पे जो स्टूडेंट थे उनके अच्छे मार्क्स थे, जो भी टाइपिंग उन्होंने टाइपिंग उसी टाइम शुरू कर दी थी। यानी कि जब राजस्थान एलडीसी का रिजल्ट आया था उसके एक दो मंथ बाद उन्होंने तैयारी वहाँ पे शुरू कर दी थी। लेकिन जब मैं वहाँ गई तो उन स्टूडेंट के काफ़ी अच्छे मार्क्स थे और टाइपिंग की डेट तब तक नहीं आई थी। उसकी वजह से मैंने क्या किया, पास में जो बिल्कुल पास में जहाँ मैं रह रही थी रूम, जहाँ मैंने रूम ले रखा था वहीं के आसपास मैंने कोई Typing test के लिए कोचिंग ज्वाइन कर ली थी। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, वहाँ मेरी गलती क्या हुई, वहाँ मैंने गलती ये की, जो कोचिंग मैंने ज्वाइन की थी वहाँ पर बहुत कम स्टूडेंट आते थे जिनके मार्क्स अच्छे थे, जो सीरियसली टाइपिंग के लिए तैयारी कर रहे थे, वो किसी और एग्जाम के लिए भी पैरेलल में तैयारी कर रहे थे। जैसे कि स्टेनोग्राफर वाले भी थे वहाँ पे, हाई कोर्ट एलडीसी वाले भी बच्चे तैयारी कर रहे थे, तो ऐसे मतलब अदर वैकेंसीज वाले जो तैयारी कर रहे थे कंटिन्यू, वो स्टूडेंट भी आ रहे थे। और कुछ ऐसे ही स्टूडेंट जो एलडीसी पे उनका मेन फोकस नहीं था, कुछ एलडीसी की तो मुझे एक दो ही स्टूडेंट वहाँ पे मिले थे, बाकी स्टूडेंट जो किसी और भर्ती में जहाँ पे Typing test ज़रूरी था वो स्टूडेंट तैयारी कर रहे थे। तो ये चीज़ थी। अब देखो यहाँ पे वो टाइपिंग तो कर रही थी वो स्टूडेंट, उनके साथ में जब मैंने टाइपिंग शुरू की तो उस कोचिंग में ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया, ध्यान नहीं दिया। और मेरे आ, क्या था कि मुझे टाइम कम वेस्ट करना, जो दूसरी कोचिंग थी वो थोड़ी डिस्टेंस पे थी, इसलिए मुझे लगा उतनी दूर जाकर मैं क्या करूँगी, मैं यहीं पे तैयारी कर लेती हूँ। तो मैंने वहाँ पर ही तैयारी की शुरू और तीन चार महीने मैंने वहाँ पर तैयारी की। तीन चार से ज़्यादा मंथ हो चुके थे आ, मैंने वहाँ पर तैयारी की थी। अब क्या होता है कि लास्ट में जब Typing test की डेट आती है तो उस टाइम इसको Typing के लिए आई थिंक दो या तीन महीने का टाइम पीरियड दिया गया था, क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका है। मैं ये बात बता रही हूँ 2019 की। तो उस टाइम जब Typing test के लिए टाइम दिया गया था तो इतने ही टाइपिंग रिज़ल्ट आने के बाद में इतना ही टाइम दिया गया था। तो फिर मैंने वो कोचिंग जो पहले मैंने ज्वाइन की थी, जिसकी मैं बात करी थी, वहाँ पे मैं गई तो वहाँ पे मैंने देखा कि बच्चों की स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा थी, बच्चों की स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा थी, बच्चों की भीड़ बहुत ज़्यादा थी। शिफ्ट में जो है टाइमिंग दी जा रही थी सर के द्वारा, और वो सर भी काफ़ी मतलब बेस्ट तरीके से बच्चों को करवा रहे थे। और जो पहले मैंने कोचिंग की थी वहाँ पे कुछ ध्यान नहीं दिया जा रहा था, चार पाँच महीने मैंने वेस्ट कर दिए थे और पैसे भी लगे थे वहाँ पे टाइपिंग के। और वहाँ पे मैं गई तो मैंने देखा कि जो स्पीड थी बच्चों की बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छी स्पीड थी बच्चों की। और मैं जब मेरे, मुझे ऐसे लगा कि अब मैं इन बच्चों को कैसे फाइट करूँ, क्योंकि जब स्टार्टिंग में मेरे 114 नंबर थे और जो मेरे दूसरे फ्रेंड्स थे उनके मेरे से ज़्यादा मार्क्स थे, तो मुझे क्या लगा था कि उन बच्चों के मेरे से ज़्यादा है, मेरा तो इसमें सिलेक्शन फाइनल होना क्या होना है। फिर एग्ज़ाम हो गया था। उसके बाद की बात ये थी कि जब एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आया तो मेरी एक फ्रेंड ही थी जानकारी में, उसके कितने थे मैं आपको बताती हूँ, उसके मार्क्स ज़्यादा नहीं थे, उसके मार्क्स हंड्रेड के आसपास थे और उसने टाइपिंग के अंदर टाइपिंग के अंदर 95 मार्क्स स्कोर किए थे हंड्रेड में से। और मैं आपको मेरा खुद का बताती हूँ, मैंने 114 मार्क्स तो वो थे मेरे, और उसके अलावा मेरे यहाँ पे मार्क्स बने थे, यहाँ पे मार्क्स बने थे टाइपिंग के 83, यानी कि 100 में से 83, 100 में से 83 बनने की वजह से मेरे जो मार्क्स थे वो 196 टोटल मार्क्स, क्योंकि दोनों के मार्क्स ऐड हुए थे तो दोनों के मार्क्स बने थे 196, 197 के बीच में मेरे मार्क्स टोटल बने थे। और मैं फाइनल कट ऑफ डीवी के बाद में रह गई थी। इसके पीछे रीज़न ये था कि मैं अगर टाइपिंग में टाइपिंग में अच्छा स्कोर कर लेती, यानी कि मैं मेरी फ्रेंड की तरह 95 मार्क्स ले आती तो मेरी Cut-Off से 3-4 मार्क्स ऊपर ही होते, लेकिन मैं यहाँ पे Cut-Off से बाहर हो चुकी थी, क्योंकि Cut-Off ओबीसी की जो रही थी वो रही थी 202 के अराउंड में, और बाद में ये Cut-Off गिरी थी, कुछ और बच्चों को लिया गया था, उसके बाद में ये Cut-Off 200 रही थी। तो यहाँ पे मेरा जो है सिलेक्शन LDC 2018 वाली जो वैकेंसीज थी उसके अंदर मेरा सिलेक्शन हो जाता, लेकिन इसमें मैंने आपको बताया कि सिर्फ एक ही रीज़न था। फर्स्ट रीज़न तो मैंने टाइपिंग जो के लिए कोचिंग जो ज्वाइन की थी वो अच्छी ज्वाइन नहीं की थी। लास्ट में दो मंथ वहाँ पे मैंने अच्छी कोचिंग में ज्वाइन किया, उसमें प्रैक्टिस करवाई गई तो मैंने 83 मार्क्स लेके आ सकी मैं 100 में से, नहीं तो मेरे 83 भी नहीं आने थे, 83 भी नहीं आते। और इसी में एक चीज़ मैं आपको बताती हूँ, मेरी फ्रेंड जो है थी उसके 135 मार्क्स थे और उसने टाइपिंग में 73 ही गेट की। क्यों? क्योंकि उसने प्रैक्टिस इतनी ज़्यादा नहीं की थी। शुक्र है उसका Typing test पास हो गया था, इसलिए उसका उस टाइम जो है इसमें सिलेक्शन हो गया था। लेकिन उसे स्कूल के अंदर ही पोस्टिंग मिली थी, स्कूल के अंदर ही पोस्टिंग मिली थी, उसको कोई अच्छे डिपार्टमेंट में नहीं मिली थी। और सेकंड चीज़ मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पे जिनके मार्क्स मेरे से कम थे, बहुत सारे स्टूडेंट थे जिनके मार्क्स यहाँ पे 101 थे, 105 थे, उनका सिलेक्शन हो गया था। और मेरा यहाँ पे सिलेक्शन ना होने के पीछे रीज़न ये था, फर्स्ट रीज़न तो ये था कि मैंने टाइपिंग के लिए अच्छी कोचिंग जो है पहले से ज्वाइन नहीं की। सेकंड रीज़न ये था कि मुझे खुद पे विश्वास नहीं था, कि मुझे ऐसे लग रहा था मेरे से ज़्यादा तो बहुत सारे स्टूडेंट के मार्क्स है, बहुत सारे स्टूडेंट के मार्क्स है, मेरा सिलेक्शन कहाँ होगा। लोगों के तो 135, 140, 125, 122 ऐसे मार्क्स बन रहे हैं, ऐसे मार्क्स बन रहे हैं, तो मेरे तो 114 मार्क्स है, मेरा कहाँ होगा, 120 मार्क्स वाले भी मेरे से ज़्यादा है। तो इस सोच की वजह से मैं पीछे रह गई थी। लेकिन बहुत सारी लड़कियाँ ऐसी थी जिनके मैंने देखा बाद में बता रहे थे कि 105 ही नंबर थे, उनका सिलेक्शन हो गया था। बहुत सारे स्टूडेंट थे जिनके मेरे से मार्क्स कम थे और उनका सिलेक्शन हो गया था और मैं उस एग्ज़ाम में रह गई थी। सिर्फ रीज़न क्या था, टाइपिंग को सीरियस नहीं लेना, टाइपिंग को मैंने सीरियस नहीं लिया और मुझे लगा कि मेरे मार्क्स कम है, मेरा तो कहाँ सिलेक्शन होना है। तो मैं आपको यही चीज़ बता रही हूँ, अगर आपका Cut Off क्लियर होता है और आपके Cut Off से कुछ मार्क्स ही अबव है या Cut Off के मतलब आसपास है, तो आपको टाइपिंग ज़रूर करनी चाहिए, टाइपिंग ज़रूर करनी चाहिए, आपका हंड्रेड परसेंट जो है सिलेक्शन हो जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा। अगर जो सोचेंगे कि Cut Off से चार मार्क्स ज़्यादा है, पाँच मार्क्स आते हैं, हमारा तो क्या सिलेक्शन होना है, अगर उन्होंने टाइपिंग अच्छे से कर ली, अगर सौ में से नाइन्टी नाइन मार्क्स ले आए तो आपका सिलेक्शन कौन रोकेगा, क्योंकि आपके यहाँ पे टाइपिंग के मार्क्स भी ऐड होंगे, प्लस में जो ये पेपर है उसके मार्क्स ऐड होंगे। यहाँ पे रोल सिर्फ ओनली पेपर का नहीं रहेगा। सेकंड चीज़ मैं आपको बताती हूँ कि जब आप टाइपिंग करने जाओगे तो आपको गुमराह की किया जाएगा, क्योंकि पिछली बार यही हुआ था। पिछली बार क्या हुआ था, जब Typing test की डेट आई थी, वो Typing test होने वाला था, उस टाइम ये लोगों ने मतलब ऐसी बातें की थी कि टाइपिंग के अंदर अगर एक ही लाइन स्किप होगी, मान लो गलती से एक लाइन स्किप होगी तो आपका रिजल्ट नहीं आएगा, आप बाहर हो जाओगे। इस तरीके के जो डाउट्स है वो आपके मन में लोगों के द्वारा बिठाए जाएंगे, तो आपको डरना नहीं है, आपको वहाँ पर ऐसा कोई घबराहट वाली केसेस हो गए नहीं, आपको आराम से टाइपिंग करनी। तो ये तीन चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ये देख लीजिए 2018 वाला जो सेकंड ग्रेड लिपिक जो भर्ती थी, ये आप देखिए इसमें जो फाइनल इन्होंने यहाँ पे किस प्रकार से मैं आपको दिखाती हूँ। आपको एक चीज़ बताती हूँ, मुझे यहाँ पे जो डेढ़ गुना डेढ़ गुना स्टूडेंट जो बुलाए गए थे उसमें मुझे शामिल किया गया था, शामिल किया गया था। लेकिन फाइनल जो Cut Off थी, क्योंकि डेढ़ गुना स्टूडेंट काफ़ी होती है, पहले तीन गुना लिए गए थे टाइपिंग के लिए, उसके बाद में टाइपिंग का रिजल्ट आया था उसमें मेरा सिलेक्शन हो चुका था, क्योंकि टाइपिंग का जो रिजल्ट आया था ना उससे मेरे चार मार्क्स अबव थी, चार मार्क्स अबव थे, लेकिन Cut Off काफ़ी बढ़ चुकी थी। इस एग्जाम में Cut Off काफ़ी बढ़ी थी गर्ल्स की, आप देख लेना, चेक कर लेना, आठ से दस मार्क्स का गैप रहा था। तो जब फाइनल डीवी के बाद में, डीवी मैंने करवा लिया था और डीवी के बाद में जो रिजल्ट आया तो उसके बाद मैं बाहर हो गई थी। लेकिन मेरी गलती सिर्फ मुझे बाद में जो रियलाइज़ हुआ वो ये था कि मुझे टाइपिंग अच्छी ज्वाइन करनी चाहिए थी, अच्छी टाइपिंग के अंदर जाके कोचिंग जो है ज्वाइन करनी चाहिए। सेकेंड चीज़, मुझे ये नहीं सोचना चाहिए था कि मेरे मार्क्स कम है, मेरे मार्क्स कम है। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ जो है Cut Off आप देख सकते हैं इसमें, ये देखिए यहाँ पे ये देखिए आप यहाँ पे ओबीसी की कैटेगरी की Cut-Off है दो सौ एक पॉइंट जो है तिरासी, और यहाँ पे जनरल कैटेगरी की जो गर्ल्स थी उनकी Cut-Off 208 समथिंग Cut-Off रही थी, और जनरल बॉयज़ की 220, और यहाँ पे ओबीसी की बॉयज़ की 215, यहाँ पे आप Cut-Off चेक कर सकती हैं। और ओबीसी एससी एसटी में आप देख सकते हैं एक सौ बहत्तर एसटी में, और एमबीसी में एक सौ अट्ठानवे, उसी अलावा एससी में एक सौ सतासी और फीमेल की 125, यानी फीमेल की काफ़ी कम गई थी। तो जितनी भी S C S T category की जो फीमेल्स है वो ज़रूर ध्यान दे, देख लीजिए आप अपनी Cut-Off में कितना डिफरेंस रहा है। तो सेम डिफरेंस आपको इस बार भी देखने को मिलेगा। आप देख लीजिए कितना डिफरेंस जो है बॉयज़ और गर्ल्स कैटेगरी में रहा है, यानी कि जनरल और अगर अपने बात करें ओबीसी कैटेगरी की, वहाँ पे डिफरेंस ज़्यादा देखने को नहीं मिला था, लेकिन एससी एसटी कैटेगरी में डिफरेंस जो है काफ़ी अच्छा देखने को मिला था। वैसे तो डिफरेंस इसमें भी रहा था, लेकिन इतना गैप नहीं रहा था। देखो यहाँ पे एमबीसी में आप डिफरेंस देख सकते हो कितना डिफरेंस रहा था, कितना डिफरेंस 60 मार्क्स का डिफरेंस जो है दोनों में रहा था, बॉयज़ और गर्ल्स में। तो मैं यहाँ पे अनुमानित Cut-Off के रिगार्डिंग बात कर रही हूँ LDC Typing के लिए। जो स्टूडेंट Typing के अंदर इंटरेस्टेड है या फिर इस एग्ज़ाम पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड है वो Typing शुरू कर सकती हैं अगर उनके मार्क्स जो है इस के आसपास आ रहे हैं। क्योंकि अगर आपके ये मार्क्स आ रहे हैं तो मानकर चलो ये मार्क्स आपके नेक्स्ट जो Typing test रहेगा उसमें ऐड होंगे। Typing test के अंदर अगर आपने अच्छा स्कोर कर लिया, अच्छे मार्क्स ले आए, तो आप देख सकते हो ये 100 मार्क्स इसके अंदर ऐड होंगे। अब यहाँ पे 100 में से 99 लाने वाले भी बहुत सारे स्टूडेंट मैंने कोचिंग में देखी थी, जिन्होंने Typing के लिए प्रैक्टिस के लिए कोचिंग ज्वाइन की थी, उन स्टूडेंट के 100 में से 99 मार्क्स भी आए थे। क्यों? और सेकंड चीज़ मैं आपको बताती हूँ, जो फ्रेंड मैं आपको एक फ्रेंड थी मेरी जिसके 95 मार्क्स आए थे, उसके क्यों आए थे, क्या रीज़न था? उसके नंबर जो है 100 थे, लेकिन उसके 95 यहाँ पे मार्क्स क्यों आए थे इसमें? लेकिन यहाँ पे उसके मार्क्स आने के पीछे रीज़न मैं आपको बताती हूँ। उसके मार्क्स इसलिए आए थे 95 Typing test के अंदर, वो इसलिए आए थे, उसके पीछे रीज़न था कि उसने पहले से हाई कोर्ट एलडीसी का एग्ज़ाम जो है उसके लिए तैयारी की थी Typing test की, उसके उसने घर पे बैठ के फिर 95 वापस से गेट कर लिए थे 100 में से Typing में। तो वहाँ कोचिंग के अंदर पहले से जो स्टूडेंट थे उनके 98, 99 ऐसे मार्क्स थे जिन्होंने तैयारी की थी। तो यहाँ पे अगर आप अच्छा स्कोर Typing के अंदर करोगे तो वो मार्क्स आपके इसमें ऐड हो जाएंगे। 100 में से जितने मार्क्स आएंगे तो टोटल जो मार्क्स रहेंगे वो आपकी Cut-Off को डिसाइड करेंगे। तो जिन भी स्टूडेंट के इसके आसपास मार्क्स बन रहे हैं वो पॉजिटिव रहें, उनका यहाँ पे Cut-Off के लिए सिलेक्शन हो सकता है। जैसे मैं जनरल कैटेगरी की बात करती हूँ, 123 से लेके 135 के बीच में अगर मार्क्स बन रहे हैं तो आप सेफ जोन के अंदर है। और ओबीसी कैटेगरी के अंदर 123 से 135 के बीच में, और एमबीसी में 110 से 125, उसी प्रकार से ईडब्ल्यूएस में 120 से 130 और एससी में 110 से 120। तो इसके आसपास अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आप पॉजिटिव रहें, आपका सिलेक्शन हो सकता है। और आपको अपनी तैयारी के लिए यहाँ पे Typing test के लिए कोई कोचिंग वगैरह देख लेनी चाहिए कि हमें कोचिंग कहाँ पे करनी है। मुझे जहाँ तक लग रहा है कि इस बार जब आपका रिजल्ट आएगा तो आपको Typing के लिए कम टाइम मिलेगा, तो जितना टाइम आपके पास है और आपके बेटर से बेटर मार्क्स बन रहे हैं तो आपको तैयारी अभी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि जो इतने कॉन्फिडेंस में रहेंगे कि हमारे मार्क्स तो बहुत अच्छे हैं, हम तो रिजल्ट आने के बाद तैयारी शुरू कर देंगे, तो वो गलतफहमी में ना रहे। क्योंकि मैंने ऐसे स्टूडेंट भी उस टाइम देखे थे जिनके यहाँ पे बॉयज़ की बता रहा हूँ, बॉयज़ कैटेगरी में भी उस कोचिंग में ऐसे स्टूडेंट थे जिनके मार्क्स अच्छे थे और उन्होंने टाइपिंग पे ज़्यादा फोकस नहीं किया, तो वो स्टूडेंट भी कम मार्क्स से, जैसे उनके मार्क्स बहुत कम रहे थे और बाई चांस उनका किनारे पे आके उनका सिलेक्शन हुआ था। जो है कोचिंग वाले जो सर थे वो ऐसा बता रहे थे कि उनके किनारे पे आके सिलेक्शन हुआ। क्यों रीज़न? क्योंकि उन्होंने एक तो टाइपिंग लेट ज्वाइन की थी, सेकंड उनको ओवर कॉन्फिडेंस था कि हमारे मार्क्स बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। अगर आपके सौ में से सौ में से अगर आपके सत्तर मार्क्स आते हैं तो आप ये मान लो कि उन स्टूडेंट से आप सत्तर मार्क्स पीछे हो चुके हो जो टाइपिंग में अच्छा स्कोर गेट कर रहे हैं। तो आपको इसमें भी अपना बैलेंस बनाना होगा, इसमें भी अच्छे से तैयारी करनी होगी। तो ये मत सोचना कि हमारे मार्क्स अच्छे हैं, हमारा सिलेक्शन तो श्योर है। श्योर तब होगा जब आप टाइपिंग के अंदर भी श्योर मार्क्स गेट कर लोगे, क्योंकि इसका भी मिनिमम एक क्राइटेरिया होगा, तो उतने मार्क्स तो आपको लाने ही पड़ेंगे टाइपिंग में। और एफएसएससी टेस्ट होता है आपका, उसमें भी, क्योंकि पचास तो इसमें टाइपिंग टेस्ट के रहते हैं, पच्चीस पच्चीस मार्क्स तो हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग के, और पच्चीस पच्चीस मार्क्स रहते हैं आपकी एफिशिएंसी के। तो एफिशिएंसी टेस्ट जो है वो ज़्यादा हार्ड नहीं है, बिल्कुल ईजी से है। अगर आपको वर्ड पे और इन पे वर्क करना आता है तो आपके लिए ज़्यादा बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है, आप आसानी से एफिशिएंसी टेस्ट को क्लियर कर सकते हो। उसमें क्या होता है, बोल्ड करना है, इस अक्षर को ऐसे करना है, ऐसे करना है, इस प्रकार की कुछ एफिशिएंसी टेस्ट में क्रियाएं होती है, अपनी दक्षता जांची जाती है। और उसी एफिशिएंसी में आपको क्या टारगेट लेना है कि पचास में से पचास आने ही चाहिए, क्योंकि मैंने यही टारगेट लिया था। मेरे एफिशिएंसी में बहुत अच्छे थे, लेकिन मेरा जो स्कोर गिरा था वो टाइपिंग में गिरा था। टाइपिंग में मेरा था, मैं यहाँ पे बता रही हूँ आपको, पचास मार्क्स इसमें थे, तो मेरे टाइपिंग में बहुत कम थे, तब मेरे टोटल मिला के एटी थ्री मार्क्स ही बने थे। तो अब आप जोड़ दो इसमें कितने मार्क्स थे जो मेरे टाइपिंग में थे। टाइपिंग में मेरे इतने मार्क्स थे, लेकिन मैंने एफिशिएंसी में अच्छा स्कोर गेट किया था। तो आपको भी यही करना है, यही फोकस करना है कि आपको एफिशिएंसी पे अच्छे से फोकस करना है, आपको एफिशिएंसी टेस्ट में अच्छा स्कोर गेट करना है। बाकी आपको विश्वास करना होगा कि ये चीज़ें भी होती है एग्ज़ाम में जब अपने टाइपिंग टेस्ट के लिए जाते हैं, क्योंकि उस टाइम क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें हमें बताई जाती है कि टाइपिंग टेस्ट में ये होगा वो होगा, क्योंकि घबराहट भी हो जाती है, टाइम कम मिलता है, दस मिनट या पंद्रह मिनट का टाइमिंग जो रहता है, उस टाइमिंग में अपने को जो हमारे पास जितना पैराग्राफ होता है उसको अपने राइट करना होता है ना, तो ये चीज़ें होती है। तो अपने को माइंड सेट अपना स्ट्रॉन्ग रखना होगा, अपने को अपनी सिर्फ टाइपिंग पे फोकस करना होगा, इधर उधर ध्यान नहीं देना है। और सेकंड चीज़, अपने को लास्ट टाइम में कोई कुछ भी कहे कि अपनी लाइन स्किप हो जाएगी तो हमें बाहर कर दिया जाएगा, अगर अगर एक अक्षर स्किप हुआ तो बाहर कर दिया जाएगा, तो इन बातों पे अपने को नेगेटिविटी पे ध्यान नहीं देना है, पॉजिटिव होके हमें पूरा एग्जाम जो है क्लियर करके आना है। ऐसा कुछ नहीं होगा, लास्ट टाइम में ये चीज़ें जो है दूसरों के द्वारा आपको बोली जाएगी और आपको डिमोटिवेट नहीं होना है। तो इन Cut-Off पे आप ध्यान रखें।
मैंने आपको बता दिया है और सारी प्रोसीजर जो है वो भी मैंने बताई कि क्या रहेगा, क्योंकि अभी तीन गुना स्टूडेंट को बुलाया गया है, उसके बाद में डेढ़ गुना स्टूडेंट को पास किया जाएगा डीवी के लिए। क्योंकि क्या होता है, कई बार क्या होता है कि डॉक्यूमेंट के अंदर किसी स्टूडेंट की कमी है तो उसे वैसे बाहर कर दिया जाता है, इसलिए पहले से ऑलरेडी ये डेढ़ गुना स्टूडेंट को बुलाते हैं, फिर उसके बाद में Cut Off में बढ़ोतरी होती है, Cut Off में बढ़ोतरी उसके बाद होती है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। तीन गुना स्टूडेंट जो Typing test के लिए जाएंगे यहाँ पे, अगर उन्होंने टाइपिंग में अपना हंड्रेड परसेंट दे दिया तो सिलेक्शन श्योर है। तो आपको बस ये मानकर चलना है कि आपके मार्क्स अच्छे हैं, यहाँ पे बताए गए उन मार्क्स के आसपास या उनसे अबव मार्क्स बन रहे हैं तो आपके मार्क्स श्योरली बहुत अच्छे हैं। आपको ये नहीं सोचना है कि मेरे मार्क्स तो कम है, मैंने जिस मेरे फ्रेंड से बात की उसके मार्क्स तो बहुत अच्छे हैं, उसका तो सिलेक्शन हो जाएगा, मेरा नहीं होगा। यहाँ पे आपको रोल समझना है, किसका रोल समझना है आपको, टाइपिंग का। तो टाइपिंग में जो अच्छा गेट करेगा ना वो यहाँ पे बाजी मार जाएगा। तो ये चीज़ आपको फोकस करनी है, टाइपिंग को अच्छे से करना है, टाइपिंग पे ध्यान दीजिए और अच्छी सी कोई कोचिंग ज्वाइन करके फिर टाइपिंग कीजिए। घर पे अपनी करते हैं, अपने को हाथों की पोजीशन पता नहीं होती है, पहले अपनी गलत टाइपिंग करते हैं, फिर जब अपनी कोचिंग ज्वाइन करते हैं तो वो कहते हैं कि आपके हाथों की पोजीशन चेंज करो, तो अपने लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो ऑलरेडी पहले से ही आपको हाथों की पोजीशन सेट कर लेनी चाहिए। उसके बाद में आप घर पे भी प्रैक्टिस कर सकती हैं, अगर आपके अंदर कंसिस्टेंसी है कि आप कंटिन्यू अपनी बिना किसी मोटिवेशन के तैयारी कर सकते हैं तो आप कंटिन्यू घर पे भी कर सकते हैं, लेकिन आपको पहले हाथों की पोजीशन पता होनी चाहिए, थोड़ी प्रैक्टिस होनी चाहिए।